हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? शरीर पर चढ़ी अतिरिक्त वजन की परतें मुश्किलें खड़ी करती है। मोटापा अपने आप में कई बीमारियों की जड़ है, खासकर कमर यानी पेट पर चढ़ी चर्बी। वर्तमान में दुनिया भर में यह एक गंभीर समस्या बन चुका है। विशेषज्ञ बार बार इस बात को लेकर चेता रहे हैं कि बढ़ते वजन को कंट्रोल नहीं किया तो कई गंभीर बीमारियों की आशंका बढ़ सकती है। यहाँ तक कि कम उम्र वयस्कों और बच्चों में भी मोटापा बड़ी परेशानी के रूप में सामने आने लगा है। जरूरी है कि जो भी उपाय आप अपना रहे हो वह आपके शरीर के हिसाब से तय हो, ताकि वजन भी ठीक से कम हो और कोई दिक्कत भी ना आए। जानिए कहाँ करते हैं लोग गलती। एक दिन में नहीं घटता वजन। अगर कोई आपको ये गारंटी देता है कि एक हफ्ते या कुछ दिनों में आपका वजन चमत्कारिक रूप से बिना किसी नुकसान के कम कर देगा, तो संभल जाएं। वजन घटाने ऐसी प्रक्रिया है जो समय लेती है। इसमें भी सबसे खास बात होती है इस प्रक्रिया की निरंतरता। अगर आप रूटीन को लगातार नहीं बनाए रखते तो घटा हुआ वजन फिर से बढ़ सकता है। इसके अलावा हर इंसान के शरीर की अपनी एक प्रकृति होती है। किसी एक तरीके से अगर कोई व्यक्ति वजन घटाने में कामयाब हुआ तो वही सबके लिए काम करेगा, ये जरूरी नहीं। इसलिए वजन घटाने के लिए हमेशा सही तरीके और सलाह का रास्ता ही चुनना बेहतर है। आमतौर पर लोग वजन घटाने की दिशा में जो गलत कदम उठाते हैं वे इस प्रकार हैं। भूखे रहकर वजन घटाने की कवायद अधिकांशतः लड़कियां और महिलाएं करती हैं। उन्हें लगता है कि ये सख्त डाइटिंग उनका वजन चमत्कारी रूप से कम कर देगी। वजन कम हो भी जाता है, लेकिन शरीर को काफी नुकसान पहुंचाकर लंबे समय तक भूखे रहने या बहुत कड़क डाइटिंग से शरीर को पूरा पोषण नहीं मिल पाता। इससे शरीर का शुगर लेवल भी गड़बड़ा सकता है, साथ ही मेटाबॉलिज्म में भी असंतुलित हो सकता है। किसी परिचित दोस्त या सेलिब्रिटी की देखा देखी अपनाए जाने वाले डाइट प्लान भी आपके शरीर पर बुरा असर डाल सकते हैं। जरूरी नहीं कि जिस डाइट ने दूसरों पर सही असर किया वही आप पर भी करें। इससे शरीर के पोषण का स्तर असंतुलित हो सकता है। अगर आपको लगता है कि बाजार में मिलने वाले सभी low calorie, calorie free, low fat food और शुगर फ्री खाद्य डाइटिंग में हेल्प करेंगे तो आप गलत सोचते हैं। इस तरह की चीजों में मौजूद केमिकल्स शरीर के भीतर के अंगों के काम करने के तरीके को कर गड़बड़ा सकते हैं। उसकी बजाय अगर आप अपने भोजन में संतुलित मात्रा में घी का प्रयोग करते हैं तो भी समस्या नहीं होगी। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करें और वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।